Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में SSC CHSL के 9 मार्च की पहली शिफ्ट में पूछे गए जीके के क्वेश्चंस का एनालिसिस करेंगे और दोस्तों जानेंगे कि आज किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे, उनसे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स जानेंगे दोस्तों, जो आगे आने वाली शिफ्टों में पूछा जा सकता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, what is the height of troposphere, क्षोभ मंडल की ऊंचाई कितनी होती है? तो औसतन अगर देखा जाए तो ऊंचाई होती है सात किलोमीटर से लेकर बीस किलोमीटर तक। इसको आपको ऑप्शन के हिसाब से करना था। अगर ऑप्शन में सात किलोमीटर से लेकर बीस किलोमीटर तक कोई भी ऊंचाई दी होगी तो आपको उसको मार्क करना था। औसतन ऊंचाई की बात करें तो दोस्तों तेरह किलोमीटर होता है। अगर ऑप्शन में तेरह किलोमीटर था तो आपको इसको मार्क करना था। चलिए जान लेते हैं कि स्ट्रेटोस्फीयर की ऊंचाई कितनी होती है। तो दोस्तों इसकी ऊंचाई होती है बीस किलोमीटर से लेकर पचास किलोमीटर तक। यही स्ट्रेटोस्फीयर है जहाँ पर जहाज उड़ते हैं दोस्तों, एरोप्लेन्स उड़ते हैं, ये इसी में ही ओजोन लेयर होता है दोस्तों। मेसोस्फीयर की बात करेंगे तो इसकी ऊंचाई होती है पचास किलोमीटर से लेकर पचासी किलोमीटर तक। आगे चलिए थर्मोस्फीयर की बात करेंगे तो इसकी ऊंचाई होती है नब्बे किलोमीटर से लेकर पाँच सौ किलोमीटर तक। एग्जॉस्फीयर यही सैटेलाइट्स होती हैं दोस्तों, इसकी ऊंचाई पाँच सौ किलोमीटर से अबव होता है। आगे हम चलेंगे, अगला क्वेश्चन पूछा था कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार बाईस का किसे मिला है? तो दोस्तों अचंता शरद कमल को मिला है। ये मैंने आपको पढ़ाया था दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, तो देखिए आज की शिफ्ट में पूछ लिया गया है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश के कितने शहर में पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार तेईस की मेज़बानी करेंगे? तो दोस्तों आठ शहर हैं जिनमें दो हज़ार तेईस के फिफ्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेज़बानी की जाएगी। अब चलिए हम जान लेते हैं कि खेलो इंडिया गेम्स के संस्करण कौन-कौन से हैं और वो कौन-कौन से राज्य में मनाए गए थे। पहला खेलो इंडिया यूथ गेम्स दोस्तों दो हज़ार अठारह में हुआ था, ये दिल्ली में मनाया गया था। एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि पहलो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किस राज्य ने किया था, तो वो दिल्ली हो जाएगा। Second Khelo India youth games का आयोजन दोस्तों पुणे में हुआ था दो हज़ार उन्नीस में। Third Khelo India youth games दोस्तों खेला गया था गुवाहाटी में। पांचवा देखिए भोपाल मध्य प्रदेश। आठ शहरों में दोस्तों इसका आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि शेरे बिहार किसे कहा जाता है? तो दोस्तों शेरे बिहार किसे कहा जाता है? राम लखन सिंह यादव को कहा जाता है। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि ये क्वेश्चन पूछे गए थे कि नहीं पूछे गए थे दोस्तों। मैं ट्राई किया हूँ कि आपको एकदम एग्जैक्ट क्वेश्चन प्रोवाइड करूँ। दोस्तों शेरे पंजाब किसे कहा जाता है, एग्जाम में भी पूछा जाता है। लाला लाजपत राय को शेरे पंजाब कहा जाता है। शेरे राजस्थान रामकरण जोशी को दोस्तों कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों पूछा गया था कनाडा से, पॉलिटी से पूछा गया था कि कनाडा के संविधान से क्या लिया गया है। तो दोस्तों लिया गया है कि federation with strong centre, centre होना चाहिए दोस्तों। रेजिड्यूसरी पावर किसके हाथ में होती है? सेंटर के हाथ में होती है। जो गवर्नर होते हैं उनका अपॉइंटमेंट दोस्तों यहाँ से लिया गया है।
जुडिशरी के एडवाइजरी फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट दोस्तों ये चार चीज़ ली गई है कनाडा के संविधान से अपने भारतीय संविधान में। तो जो भी चीज़ें रही होंगी ऑप्शन में आपको उसके हिसाब से करना था। मेरे ख्याल से फेडरेशन विद स्ट्रॉन्ग सेंटर आपसे पूछा गया होगा, या appointment of state governor by centre, जो राज्य के गवर्नर होते हैं दोस्तों उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ये दिया गया है कनाडा के संविधान में। आगे हम बात करेंगे, पूछा गया था कि यूएस ओपन 2022 के विजेता कौन थे। तो दोस्तों काफ़ी बार पूछा जाता है, तो कार्लोस अल्कराज थे। वुमेन सिंगल की बात करेंगे तो ईगा स्वेतेक थी। चलिए हम सारे ओपन जानते हैं 2022 के और 23 के। 23 में भी हाल ही में दोस्तों ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ है जिसके विनर नोवाक जोकोविच रहे हैं। यूएस ओपन के कार्लोस अल्कराज थे जो आज पूछा गया है। विलिंबडन ओपन के नोवाक जोकोविच हैं दोस्तों, दोनों ही आप देख सकते हैं, ऑस्ट्रेलियन विलिंबडन नोवाक जोकोविच ने जीता है। फ्रेंच ओपन राफेल नडाल ने जीता है 2022 का, और 2022 का ऑस्ट्रेलियन ओपन राफेल नडाल ने जीता है, बट 2023 का ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने जीता है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा, आगे शिफ्ट में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हिस्ट्री से पूछा गया था, when did Kheda Satyagraha occurred? Kheda Satyagraha कब हुआ था? तो 11 मार्च सन 1918 को हुआ था। चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक भी पूछ लिया जाता है, ये भी 1918 में ही हुआ था दोस्तों। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था फिल्म फेयर अवार्ड से, which film got best film award in Filmfare award 2022। दोस्तों फिल्म फेयर अवार्ड 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार किसे मिला है? तो वो शेरशाह मूवी को मिला है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए दोस्तों फिल्म फेयर अवार्ड 2022 के जो भी विजेता रहे हैं। विष्णु दर्शन दोस्तों, विष्णुवर्धन द बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड पाए हैं। कृति सेनन को बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड मिला है मिमी पिक्चर के लिए। विक्की कौशल को बेस्ट एक्टर फॉर क्रिटिक्स मिला है सरदार उधम सिंह के लिए। विद्या बालन को best actress critics for Sherni के लिए दिया गया है। पंकज त्रिपाठी को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए दिया गया है मिमी के लिए। साई ताम्हणकर को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर मिमी के लिए दिया गया है। और दोस्तों सुभाष घई को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है 2022 के फिल्म फेयर अवार्ड में। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो आपको जानना जरूरी है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन था, solar power plant Motera stadium में सेटअप किया जाएगा, वो किसके द्वारा, किस कंपनी द्वारा सेटअप किया जाएगा? तो लूबी कंपनी है, इसके द्वारा सेटअप किया जाएगा मोटेरा स्टेडियम में। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था आज आपकी शिफ्ट में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था डिस्कवरी से कि न्यूट्रॉन की डिस्कवरी किसने करी थी, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक ने की थी। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने। प्रोटॉन की रदरफोर्ड ने की थी। तो दोस्तों ये दोनों चीज़ याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि विच इज़ क्लीनेस्ट सिटी, सबसे साफ शहर कौन सा है? तो वो इंदौर है, ये पूछा गया था दोस्तों।
अगला पूछा गया था, इसका एग्जैक्ट क्वेश्चन दोस्तों बच्चे नहीं बता पा रहे थे, दुंदीगल कहाँ पर स्थित है ये पूछा था, बच्चे बता रहे थे, तो ये तेलंगाना राज्य का एक डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों। दुंदीगल अगर पूछ लिया जाए कहाँ स्थित है तो तेलंगाना में स्थित है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि कौन सी कंट्री ने मेज़बानी करी है वुमेन्स फीफा वर्ल्ड कप 2023 की। तो दोस्तों कौन करेगा 2023 की वुमेन्स फीफा वर्ल्ड कप की? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड करेगा। 2026 का जो फीफा वर्ल्ड कप होगा मेंस का दोस्तों, वो कहाँ होगा? तीन शहर उसको, तीन कंट्रीज दोस्तों उसको होस्ट करेंगे। एक है यूनाइटेड स्टेट्स, मैक्सिको और कनाडा। दोस्तों 2022 का आपको पता ही है कि कतर में हुआ था फीफा वर्ल्ड कप, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। उसके बाद दोस्तों जान लेते हैं कि 2022 के फीफा अंडर 20 वुमेन्स का वर्ल्ड कप कहाँ होगा, कहाँ हुआ था दोस्तों? ये कोस्टा रिका में हुआ था। 2023 का FIFA under nine under twenty men's world cup कहाँ होगा दोस्तों? ये इंडोनेशिया में होगा। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, जिनका भी आगे शिफ्ट में पेपर है। अगला दोस्तों पूछा था, कंफर्म नहीं है दोस्तों, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये सवाल पूछा गया था कि नहीं। पोंगल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो तमिलनाडु में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य के सीएम ने लॉन्च किया है फुटबॉल फॉर ऑल? तो दोस्तों उड़ीसा के सीएम ने, नवीन पटनायक ने लॉन्च किया है फुटबॉल फॉर ऑल। उसके बाद अनुच्छेद से पूछा गया था दोस्तों, आर्टिकल से, कि अनुच्छेद 354 किससे संबंधित है? तो दोस्तों जो रेवेन्यू होता है वो कलेक्ट होगा, उसके बारे में दिया गया है। जब इमरजेंसी होती है, लगती है दोस्तों, तब के बारे में ये चीज़ डिफाइंड है आर्टिकल 354 में। उसके बाद प्लांट किंगडम से दोस्तों पूछा गया था कि एल्गी कौन से प्लांट किंगडम में स्थित है, यानी शैवाल्य पादप जगत के, पादप जगत के किस प्लांट किंगडम से संबंधित है दोस्तों पूछा था, तो ये थैलोफाइटा से संबंधित है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। एग्जाम्पल पूछ लिया जाता है दोस्तों, इसकी PDF भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाके आप इसको पढ़ सकते हैं। एंजियोस्पर्म में देख लीजिए दोस्तों, एग्जाम्पल होता है मैंगो, रोज़, टोमेटो, ऑनियन, जिसमें सीड्स होती हैं दोस्तों, वो सारे एंजियोस्पर्म में आते हैं। उसके बाद दोस्तों दिया गया था, एक स्कीम पूछी गई थी कि किस राज्य ने 24 घंटा बिजली प्रदान करने की घोषणा करी है दोनों जगह, शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में। तो दोस्तों वो उत्तर प्रदेश की सरकार है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद ये क्वेश्चन मुझे डाउट था दोस्तों, बट मैंने पुट कर दिया है, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि नहीं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दिल्ली की प्रथम महिला सुल्तान कौन थी? तो दोस्तों पहली और आखिरी रजिया सुल्तान थी। तीसरा पानीपत युद्ध कब हुआ था? 1761 में हुआ था। और दोस्तों यक्षगान नृत्य शैली से संबंधित प्रश्न आया था कि किस राज्य से संबंधित है, तो ये कर्नाटक से संबंधित है। एग्जैक्ट क्वेश्चन दोस्तों मुझे इनमें डाउट है, आप बताइएगा क्या पूछा गया था। दोस्तों ये टोटल क्वेश्चंस थे जो हमें मिले हैं आज की शिफ्ट में जो पूछे गए थे। और भी अगर एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपको पता हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि आगे आने वाली शिफ्टों में जिनका पेपर है उनको हेल्प मिल सके। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। और जिनका अगली शिफ्ट में पेपर है उनको बेस्ट ऑफ लक।